So good morning guys, और current affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के current affairs का रिवीजन करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है, स्वास्थ्य मंत्रालय के नए सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा राजेश भूषण को। स्वास्थ्य मंत्री हमारे डॉक्टर हर्षवर्धन है। फिर किस वर्ष तक भारत में अपनी स्थापित बिजली उत्पादन क्षमता का 60% रिन्यूएबल एनर्जी से किया जाएगा? तो आंसर होगा 2030 तक। मतलब भारत में जितनी भी बिजली प्रोड्यूस हो रही है, उत्पादन हो रहा है, 2030 तक ऐसा कहा गया है, उसका 60% आपका अक्षय ऊर्जा से आएगा, रिन्यूएबल एनर्जी से आएगा। अक्षय ऊर्जा रिन्यूएबल एनर्जी तो आप समझ गए ना, जैसे सोलर प्लांट से आएगा, विंड प्लांट से आएगा, उन्हें कहते हैं अपन रिन्यूएबल एनर्जी। फिर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का उपाध्यक्ष कौन बनी? तो आंसर होगा अनीता डे फ्रेंड्स। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, इसका हेडक्वार्टर लाउजेन स्विट्जरलैंड में है, प्रेसिडेंट है थॉमस बक। फिर है इंडियन ओवरसीज बैंक के नए एमडी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता को। इंडियन ओवरसीज ओवरसीज बैंक का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको चेन्नई में। इसकी टैगलाइन है good people to grow with. फिर किस देश ने थ्री डी प्रिंटेड एयरक्राफ्ट इंजन का सफल परीक्षण किया था? तो आंसर होगा रशिया ने। फिर किसने एमएसएमईज के लिए रीस्टार्ट इंडिया पोर्टल को लॉन्च किया? तो आंसर होगा मुथूट फिनकॉर्प ने। तो एमएसएमई क्षेत्र के व्यवसायों को फिर से शुरू करने के लिए है ये। फिर टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस ने किसे अपना एमडी सीईओ नियुक्त किया? नवीन ताहिलानी को। फिर अमेरिका के लिए उड़ान संचालित करने वाला भारत का पहला घरेलू एयर कैरियर कौन सा बना? तो आंसर होगा स्पाइस जेट, जिसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है और इसके सीईओ अजय सिंह है। फिर है भारत किस देश से हेमर नाम की गतिरोध मिसाइलों को खरीदेगा? तो आंसर होगा फ्रांस। यहाँ पे हेमर का मतलब होता है highly agile modular munition extended range. ये जो है हेमर मिसाइल, ये मध्यम दूरी के एयर टू ग्राउंड हथियार है। फिर किसने जर्मनी का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा अमर्त्य सेन ने। फिर जेएसडब्ल्यू सीमेंट ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो सौरव गांगुली और सुनील छेत्री को। और जेएसडब्ल्यू स्टील के बने थे ऋषभ पंत। फिर है National Institute of Public Finance and Policy यानी कि राष्ट्रीय लोक वित्त एवं नीति संस्थान का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा उर्जित पटेल को। आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं ये। अच्छा, उर्जित पटेल ने अभी एक बुक भी लिखी थी, चलो ये प्रश्न आपके लिए रहेगा, कौन सी बुक लिखी थी बताओ। फिर है विश्व शरणार्थी दिवस, वर्ल्ड रेफ्यूजी डे, ये हमने 20 जून को मनाया और इसकी थीम थी एवरी एक्शन काउंट्स। फिर किसने ऑफलाइन ई केवाईसी सर्विस को शुरू किया? टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस, जिसके एमडी सीईओ हैं ऋषि श्रीवास्तव, हेडक्वार्टर मुंबई है। फिर है खदान व कोयला मंत्री ने किस नाम से एक पोर्टल को लॉन्च किया था? तो आंसर होगा सत्यभामा। तो खनन व खनिज क्षेत्र में रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए इसको लॉन्च किया था।
हमारे कोयला मंत्री हैं प्रहलाद जोशी, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है कॉन्स्टिट्यूंसी धारवाड़ कर्नाटक। फिर आवास व शहरी मामलों के मंत्रालय ने प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना के लिए अभी किसके साथ समझौता किया था? तो आंसर होगा सिडबी के साथ। सिडबी मतलब small industries and development bank of India. इसका हेडक्वार्टर लखनऊ में है, याद रखना। और अभी इसके नए डायरेक्टर बने थे देवेंद्र कुमार सिंह। बाकी प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना तो आप जानते ही हो, इसमें स्ट्रीट वेंडर्स को दस हजार रुपये तक का ऋण दिया जाएगा, लोन दिया जाएगा। फिर है बीएमडब्ल्यू ग्रुप इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? विक्रम पावा को। बीएमडब्ल्यू ये जर्मन की कंपनी है। फिर है किस राज्य सरकार ने ऑनलाइन कक्षाओं पर प्रतिबंध लगा दिया था? मध्य प्रदेश ने लगाया था और कर्नाटक ने भी लगाया था। तो चलिए कल के current affairs को भी रिवाइज करते हैं। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि किस बैंक ने ग्राम संपर्क अभियान ये शुरू किया? तो आंसर होगा पंजाब नेशनल बैंक ने। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसकी टैगलाइन होती है the name you can bank upon. अच्छा, ये याद रखो, पंजाब नेशनल बैंक में किन बैंकों का विलय हुआ था? तो ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स का और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का। आपको पता है ना, दस पब्लिक सेक्टर बैंक मर्ज करके चार बना दिए गए थे, तो उसमें ये है। फिर अमेजन ने कहा एक नया फुलफिलमेंट सेंटर लॉन्च किया? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। अमेजन हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में मिलेगा, सीईओ जेफ बेजोस है जो कि दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं। फिर किस देश ने सर्कस में जंगली जानवरों के उपयोग पर धीरे धीरे प्रतिबंध लगाने की घोषणा की? तो आंसर होगा फ्रांस ने, जिसकी कैपिटल पेरिस है। पेरिस में आपको यूनेस्को का हेडक्वार्टर मिलेगा, ओईसीडी का हेडक्वार्टर मिलेगा और 2024 में जो आपके समर ओलंपिक होंगे वो यहीं पे होंगे। और अभी इसके नए प्रधानमंत्री कौन बने थे? जीन कैस्टेक्स। और फ्रांस में अभी भारतीय राजदूत बने थे जावेद अशरफ। फिर है सौर ऊर्जा का इस्तेमाल करने वाला पहला दूतावास इंडियन एम्बेसी कौन सा बना? तो आंसर होगा मेडागास्कर का, जिसकी कैपिटल अंतानानेरियो है, मलागासी एरिया की करेंसी है। फिर है किस देश के सितवे पोर्ट का संचालन भारत के द्वारा किया जाएगा? तो सितवे पोर्ट ये आपका म्यांमार में है, जिसकी कैपिटल नेपिटो है, करेंसी है क्यात। फिर है कौन सा शहर 2023 में वर्ल्ड टेबल टेनिस चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा साउथ अफ्रीका का डरबन। और टेबल टेनिस प्लेयर से एक नाम मैंने आपको बताया था, मणिका बत्रा का नाम याद रखना है आपको, टेबल टेनिस प्लेयर है ये हमारी। आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में मणिका बत्रा किस खेल से संबंध रखती हैं, टेबल टेनिस प्लेयर हैं, क्योंकि अभी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पांच खिलाड़ियों को मिला है, उनमें से एक ये हैं। फिर एक कौन सा अरब देश 2024 तक चांद पर अंतरिक्ष यान उतारेगा? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। और उसमें जो रोवर वो भेजेगा, रोवर का नाम है राशिद। हमने जो रोवर भेजा था उसका नाम था प्रज्ञान।
फिर किस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण अभी किया? डीआरडीओ ने किया है उड़ीसा के बालासोर में ब्रह्मोस मिसाइल का, जिसकी रेंज 400 किलोमीटर है। फिर है राष्ट्रीय पोषण संस्थान के अनुसार वयस्क भारतीय पुरुषों के लिए नया आदर्श वजन आइडियल वेट क्या है? तो आंसर होगा 65 केजी और महिलाओं के लिए है 55 केजी, 10 केजी का अंतर है। पहले भी यही था, पहले पुरुषों के लिए 60 केजी था और महिलाओं के लिए 50 केजी था, पाँच पाँच बढ़ा दिया। फिर है रेडियो प्रिजन का शुभारंभ अभी कहाँ पे किया? अहमदाबाद में जो साबरमती जेल है वहाँ पे। फिर है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधारों को अपनाने वाला पहला राज्य बना कौन सा? आंध्र प्रदेश। फिर है वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक सम्मेलन जिसका नाम है वैभव, उसका उद्घाटन किसने किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए स्टैटिक क्वेश्चंस को भी कवर करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है 2019 के लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार किसने जीता या कौन विजेता रहे? तो आंसर होगा पीटर हैंडके। अच्छा, 2017 का लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार जीता था काजुओ इशिगुरो ने, और अभी इनका नाम न्यूज में था इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, याद दिला रहा हूँ। नोवेल लिखा था इन्होंने क्लारा एंड द सन के नाम से, जिसे अगले साल मार्च में रिलीज किया जाएगा। फिर एक किर्गिस्तान की कैपिटल बताओ, बिश्केक है, करेंसी सोम है, और अभी इसके नए प्रधानमंत्री कौन बने? कुबाटबेक बोरोनोव। फिर है पिचहत्तरवा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के नए अध्यक्ष कौन बने? तो आंसर होगा वोल्कन बोजकिर, ये टर्की से हैं। और वैसे आपको पता होगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का अस्थायी सदस्य बना है भारत दो सालों के लिए। फिर है मास्क दिवस अभी किस राज्य ने मनाया? कर्नाटक ने मनाया अभी 18 जून को। इसमें लोगों को मास्क वगैरह, सैनिटाइजर वगैरह के बारे में बेसिकली जागरूकता अभियान है, जागरूकता लाने के लिए इसको मनाया गया था। फिर एक गरीब कल्याण रोजगार अभियान किस राज्य से इसको लॉन्च किया गया था? तो आंसर होगा बिहार। तो घर लौट रहे प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने के लिए अभी 20 जून की बात है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसे बिहार के खगड़िया जिले के तेलिहार गांव से लॉन्च किया था। और ये अभियान छः राज्यों के 116 जिलों में 125 दिनों तक चलेगा। वो छह जिले कौन कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उड़ीसा, झारखंड और बिहार। फिर है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर, ये कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में मिलेगा। एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है और अभी फिलीपींस में भारतीय राजदूत भी बने थे Shambhu S Kumaran. Asian development bank की बात करेंगे, अभी इसके अध्यक्ष हैं मसात्सुको असाकावा और वाइस प्रेसिडेंट अभी बन गए अशोक लवासा। फिर बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? तो बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली, थर्टी नाइन्थ नंबर के। बीसीसीआई मतलब होता है board of control for cricket in India. और बीसीसीआई के सचिव हैं जय शाह। फिर बहरीन की कैपिटल बताओ, बहरीन की कैपिटल क्या है? मनामा है, करेंसी है बहरीन दिनार। और अभी बहरीन में भारतीय राजदूत बने थे कौन? पीयूष श्रीवास्तव। और बहरीन में ही चौथे एशियाई युवा पैरा खेल होंगे अगले साल। फिर डिफेंस सेक्टर में एफडीआई 50 परसेंट से बढ़कर कितना हो गया? 74 परसेंट हो गया। अच्छा, एफडीआई से कुछ पॉइंट मैं आपको याद दिलाता हूँ। अभी अंकटाड ने एक रिपोर्ट जारी की थी, उसमें बताया था कि भारत 2019 में एफडीआई प्राप्त करने में नौवें पोजीशन पर रहा। भारत में जो 2019 में एफडीआई आया था 51 बिलियन डॉलर आया था और 2019-20 में सबसे ज़्यादा एफडीआई कहाँ से आया था? सिंगापुर से। बढ़ते हैं आगे। तो इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है इंटरनेशनल नर्स डे, ये हमने मनाया अभी 12 मई को और इसकी थीम थी nurses a voice to lead, nursing the world to health. फिर इंटरनेशनल फैमिली डे 15 मई को मनाया हमने, इसकी थीम थी फैमिलीज इन डेवलपमेंट और फैमिलीज से रिलेटेड एक और डे हम मनाते हैं international day of family remittance 16 जून को, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय परिवार प्रेक्षण दिवस। फिर है राष्ट्रीय डेंगू दिवस, ये हमने 16 मई को मनाया। 16 मई को सिक्किम का स्थापना दिवस भी होता है। फिर है वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे, विश्व उच्च रक्तचाप दिवस, ये 17 मई को हमने मनाया है। थीम रही measures your blood pressure, control it, live long. फिर इंटरनेशनल म्यूजियम डे 18 मई को मनाया गया। थीम रही museum for equality, diversity and inclusion. फिर है विश्व माप विज्ञान दिवस, वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे 20 मई को मनाया। थीम है मेजरमेंट्स फॉर ग्लोबल ट्रेड। फिर है विश्व मधुमक्खी दिवस, ये भी हमने 20 मई को मनाया। थीम रही बी एंगेज्ड। फिर है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, international day of biological day 22 मई को मनाया। थीम है our solution are in nature. फिर है वर्ल्ड थायराइड डे 25 मई को मनाया। थायराइड याद रखना सबसे बड़ी अंतःस्रावी यानी कि एंडोक्राइन ग्लैंड है हमारी। फिर है वर्ल्ड हंगर डे 28 मई को मनाया हमने। और अगर मैं आपसे पूछ लूं कि वर्ल्ड हंगर इंडेक्स 2019 में भारत की रैंक क्या रही थी, 102 नंबर पर रहा था भारत। तो गाइज ये था आज का हमारा current affairs का रिवीजन वाला वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ में इसको शेयर जरूर करना और कम से कम वीडियो को एक लाइक जरूर करना। आप कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।